भागलपुर के लोगन खातिर हजरत घूरन शाह बाबा कोई नया नाम नइखे। बहुत पुरान नाम बा। हर शुक्रवार के इहवा मेला जैसन दृश्य उत्पन्न हो जाला। बाबा के दरबार में माथा टेकन वालन में हिंदू परिवार ही ज्यादा बा। इ कहे में कोई गुरेज नइखे कि नब्बे प्रतिशत से भी ज्यादा हिंदू परिवार इहवा माथा टेकेला। बाबा से आपन मनोकामना पूर्ण करे खातिर दुआ करेला। कोर्ट कचहरी के चक्कर से मुक्ति पावे खातिर इहवा लोग खास तौर से आवेले। कहल जाला कि इहवा माथा टेकला के बाद कोई भी व्यक्ति केस मुकदमा से मुक्त हो जाला। बाबा के दरबार में हाजिरी लगावे वालन में हिंदू मुस्लिम ही ना सिख और ईसाई भी आवेले। वैसे इतिहास के पन्ना में त बाबा के कहीं खोजला पर कुछ नइखे मिलत, लेकिन भागलपुर में बिना कुछ कहले, बिना कुछ लिखले, बिना कुछ पढ़ले भी श्रद्धा भाव इहवा देखे के मिलेला। सौहार्दपूर्ण वातावरण बा, काफी सौहार्दपूर्ण। इहवा राजनीति करे वाला बात भी नइखे, श्रद्धा से लोग आवेले। आखिर कोई इतना श्रद्धा काहे दिखाई? आखिर कुछ ना कुछ त ऐसन बाबा में बा जे इतना भीड़ लागता, लोग माथा टेकतारे। चादर चढ़ावे वालन के भीड़ मुराद पूरी होला के बाद लोग चादर चढ़ावतारे। इस संबंध में ज्यादा का बताई, बाबा त बहुत पुरान बारे, कब से बारे, का इतिहास बा, कहल जरा मुश्किल बा। इहवा प्रसाद के रूप में जिलेबी चढ़ावल जाला, लोगन के बांटल जाला, लोगन के बीच आनंद की अनुभूति करेले लोग पूजा कइला के बाद। यहाँ के सेवक का कहतारे सुनी जा। आप बाबा कब से हैं यहाँ?
बचपन से।
बचपन से यहाँ हैं।
बिरासी बरस मेरा उम्र हो गया बिरासी बरस से हाँ मैं।
बिरासी बरस से हैं।
जी हाँ।
मेला जैसन दृश्य उत्पन्न हो गइल बा या इ कहीं हर शुक्रवार के इहवा मेला लागेला। बाबा के परिवार से जुड़ल सदस्य और यहाँ के सेवक का बतावतारे इहो सुनी जा।
ये हज़रत घूरन शाह रहमतुल्लाह अलैह का स्थान कचहरी कंपाउंड में पिछले 300 साल से स्थापित है। यहाँ पर सब धर्म के लोग बराबर से आते हैं और अपनी मन की मुरादें पाते हैं। पिछले सौ बरस से हमारे पिताजी यहाँ के सेवक हैं और उसके बाद भी हम लोग भी सेवक हैं, यहीं पे रहते हैं। उससे पहले हमारी दादी सेवक थी, उनसे पहले उनकी, उनके दादा बाबा सब हम लोग का पुश्त बाय पुश्त चलता आ रहा है। यहाँ पर हजरत घूरन शाह रहमतुल्लाह अलैह के दरगाह पे ज़्यादातर हिंदू समाज के लोग आते हैं और मन की मुरादें पाते हैं। पिछले कई वर्षों से यहाँ पर लगभग एक से एक नेतागण, मंत्रीगण यहाँ से मुरादें मांग के गए हैं और नेता मंत्री सब बने हैं। यहाँ पर लगभग कचहरी कंपाउंड में कचहरी से रिलेटेड जितना भी केस मुकदमा का कुछ भी हो, वो हजरत के यहाँ मुराद मांगते हैं तो लगभग उनका पूरा हो ही जाता है, चाहे कैसा भी केस हो। मेरा नाम राजू हुआ,
कहाँ के रहने वाले हैं?
कचहरी कंपाउंड, भागलपुर।
मेला जैसन दृश्य बा। जिलेबी छक रहल बा। लोग प्रसाद चढ़ा रहल बाड़े। लोग के मुराद पूरा हो गइल बा। बाबा के दरबार में जिलेबी चढ़ौला के बाद लोग गरीबन में बांटतारे। इ दृश्य भी कैमरा में कैद भ गइल बा। ज्यादा का कहल जाओ, आखिर श्रद्धा भक्ति के कोई सीमा नइखे। अदृश्य शक्ति के हर कोई प्रणाम करेला, काहे कि एक ना एक दिन इ दुनिया छोड़ के जाए के पड़ी। अब सुनी जा पुजारी का कहतारे।
मज़ार मुसलमानों के एरिए में था। यहाँ रपटगंज में मुसलमान थे, बड़ी खंजरपुर, छोटी खंजरपुर, आदमपुर, ये सब मुसलमानों का एरिया था। मगर दंगा जब हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में तो कुछ इधर उधर हो गए और नवासी के दंगे में सब राज छितिर हो करके मज़ार पर सिर्फ वहाँ का पुजारी रह गया और मज़ार रह गया।
खैर बात जे भी होखे, लेकिन इहवा श्रद्धालु के देख के मन तो खुश हो ही जाता। मेला जैसन दृश्य के बीच पहले जाम लाग जात रहल ह, ट्रैफिक व्यवस्था ठप हो जात रहल ह दोनों ओर दुकान सजला के कारण, लेकिन अब ट्रैफिक व्यवस्था भी दुरुस्त हो गईल बा, जाम नइखे लागत, चाहे वो शुक्रवार के दिन ही काहे ना हो। एकरा खातिर भी धन्यवाद देवे के पड़ी बाबा के ही। जय हो।